नमस्ते मित्रों, हम बात करेंगे ब्रह्मवैवर्त पुराण के गजब गपोड़ों के बारे में। श्री कृष्णचंद्र जी का जीवन उत्तम था, उनके चरित्र पर कोई कलंक नहीं था। ब्रह्मचारी रह करके उन्होंने बारह वर्ष का तप किया और प्रद्युमन जी महाराज को पैदा किया। इतने बड़े महान विद्वान आप्त पुरुष जिनके चरित्र पर कोई कलंक नहीं था, निष्कलंक विद्वान की इन स्वार्थी पाखंडियों ने धज्जियां उड़ा दी। श्री कृष्णचंद्र जी इतने बड़े महान विद्वान थे, उस समय विश्व में उनसे बड़ा विद्वान नहीं था, उतना बड़ा योद्धा नहीं था। इतने बड़े विद्वान, चरित्रवान, निष्कलंक योद्धा की धज्जियां उड़ाने में इन स्वार्थियों ने कोई कमी नहीं छोड़ी। अब देखिए ब्रह्मवैवर्त पुराण में क्या क्या गपोड़े मार रखे हैं। आपके सामने आज एक गपोड़ा प्रस्तुत है। ब्रह्मवैवर्त पुराण प्रकृति खंड अध्याय नंबर चालीस। श्री कृष्ण के चरण से उत्पन्न पद्ममुखी स्वाहा देवी ने पद्म संभव ब्रह्मा से यह कहकर तप द्वारा पद्मनाभ प्रभु को पाने हेतु घोर तप किया। स्वाहा ने एक पैर पर खड़े रहकर एक लाख वर्ष पर्यंत तप किया। एक लाख वर्ष कम नहीं होता, इतनी कठिन तपस्या की तो फल भी तो उतना ही आनंददायक होगा ना। आगे तदंतर प्रकृति से परे निर्गुण श्री कृष्ण का दर्शन मिल सका। सुंदरी स्वाहा ने कृष्ण का अति सुंदर रूप देखा, जो अतिशय कमनीय कांति संपन्न तथा कामदेव को भी मोहित करने वाला था। उस रूप को देखकर स्वाहा काम वश में हो गई, वे कामुकी होकर मूर्छित हो गई। तथापि सर्वज्ञ भगवान उसका अभिप्राय जान गए। जब कोई कामुकी से मोहित, कामुकी होकर मूर्छित हो जाती तो उसके साथ क्या होगा आप ही जानते हो, फिर कामदेव की लीलाएं होगी। आगे चीरकाल तप द्वारा क्षीण हो गई स्वाहा को प्रभु ने अपनी गोद में बैठाकर उससे कहा। श्री कृष्ण कहते हैं, हे कांते, जब मेरा वराह कल्प में कृष्ण अवतार होगा उस काल में तुम नग्नजीत की कन्या नाग्नजीति नाम से मेरी स्त्री बनोगी। फिर आगे यही कहा कि अग्निदेव के साथ उसका विवाह करवा दिया गया। फिर अग्निदेव ने उसके साथ छत्तीस हजार मानव वर्ष पर्यंत रमण किया, भोग किया, संभोग किया। ये है लीला। नहीं तो आपको ये लीलाएं इस्कॉन वाले बताएंगे और नहीं आपको भागवत ब्रह्मवैवर्त पुराण वाले पोपजी बताएंगे। बस भागवत कथा सुनाएंगे, राधे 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 कह करके भाग जाएंगे। इसलिए ये कथाएं हम आपको सुनाना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि हम आपके सच्चे हितैषी हैं, हम आपका भला चाहते हैं। बोलो योगीराज श्री कृष्णचंद्र जी महाराज की जय हो।
पर इन पोपों ने तो श्री कृष्णचंद्र जी की धज्जियां उड़ा दी इतने महान विद्वान की। अगर हम गलत कह रहे हैं तो आप स्वयं ब्रह्मवैवर्त पुराण उठा करके देख लीजिए। आपका अपना यूट्यूब चैनल है। धन्यवाद।